Hello everyone, welcome back to RS Aggarwal official YouTube channel. तो बच्चों, हमने पिछली क्लास में क्या किया था? पिछली क्लास में हमने अपना रिफ्रैक्शन वाला टॉपिक और उसके बाद आपके टाइप्स ऑफ लेंसेज को कवर किया था। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम उसी को आगे लेके चलेंगे और उसके अंदर हम अपनी इमेज फॉर्मेशन देखेंगे और उनके आपके ray diagrams कैसे बनते हैं उनके बारे में हम सारी चीजें को डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पिछली क्लास में क्या किया था, अगर मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देने की कोशिश करूं तो पिछली क्लास में आपने वहां पर मुझसे क्या समझा था, आपने मुझसे कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस के बारे में पढ़ा था। कॉन्वेक्स लेंस दिखने में कैसा होता है सर? हमारा कुछ ऐसे दिखने में होता है। इसको हमने क्या बोला था बेटा, अपना कॉन्वेक्स लेंस बोला था। और कॉन्केव लेंस कैसा दिखने में था सर? कुछ ऐसा दिखने में अपना क्या था, कॉन्केव लेंस था। ठीक, कोई दिक्कत? यहां पे दोनों के सेंटर में क्या था आपका, ऑप्टिकल सेंटर था। यहां पे एक लाइन पास होती थी जिसमें आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर होता था, ठीक है। और यहां पे आपके क्या होते थे बेटा, फोकस होते थे। और ऐसे ही आप सेम बातें इसमें बोल सकते हैं। तो अब हम क्या डिस्कस करेंगे, अब हम डिस्कस करेंगे कि बेटा आपकी यहाँ पे रेज अलग अलग पॉइंट से आ रही हो, जैसे आपकी पैरेलल आ रही हो और आपकी वैसे जा रही हो, कहीं इधर से आ रही हो, फोकस से आ रही हो, तो क्या आपके इस लेंस के केसेस में होता है। तो पहले हम वो वाली बातें डिस्कस करते हैं। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट को अगर आप देखें तो फर्स्ट पॉइंट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि अगर कोई भी लाइन ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है, अगर कोई भी आपकी लाइट जो आती है वो ऑप्टिकल सेंटर से पास करती है तो वो कैसे जाती है, अनडेविएटेड जाती है। मतलब वहां पर आपकी रिफ्रैक्शन या फिर बेंडिंग ऑफ लाइट, इन दोनों में से कोई भी चीज, जो सेम ही चीज है, इन दोनों में से कोई भी चीज नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहां देखें तो ये आपने क्या बनाया था, अपना कॉन्वेक्स लेंस की बात की थी, तो लाइट आपकी ऐसे आई है, ठीक है, लाइट आपकी आई ऑप्टिकल सेंटर से पास हुई और जैसे जिस डायरेक्शन में थी उसी डायरेक्शन में चली गई। और अगर आप कॉन्केव में देखें तो वहां पर भी आपकी सेम चीज हुई है। क्लियर है वाली बात? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। सेकंड आपका क्या है कि अगर आपकी लाइट कैसे आ रही हो, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही हो, जैसे आपका ये क्या है प्रिंसिपल एक्सिस और ये आपकी लाइट रे है, तो क्या होता है बेटा आफ्टर the refraction ये कैसे चली जाती है, आपकी फोकस से पास हो जाती है। जरा देखिएगा क्या है, ये आपकी लाइट रे आ रही है इस डायरेक्शन में, ठीक है, ये आपके सेंटर से यहां से पास होके कहां से चली गई आपकी बेटा, फोकस से चली गई।
समझ में आ गया आपको? ठीक है, अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर ये, अगर ये फोकस से क्यों पास हुई, क्योंकि ये कौन सा लेंस था आपका, कॉन्वेक्स लेंस था, और कॉन्वेक्स लेंस का नेचर कैसा होता है, कन्वर्जिंग नेचर होता है। वेरी गुड, ठीक है। चलिए अगर आप यहां पर देखें तो यहां पे क्या है, आपकी लाइट रे आई, ठीक है, इस डायरेक्शन में आई और टकरा के आपकी यहां पर चली गई। सर यहां पे ऐसे क्यों गई, क्योंकि ये कौन सा केस था आपका, कॉन्केव केस था, और ये कैसा आपका नेचर का होता है, डाइवर्जिंग नेचर का होता है। डाइवर्जिंग नेचर की वजह से ये लाइट आपकी ऐसे आई और सर इस डायरेक्शन में आपकी चली गई। अब सर फोकस पे तो मीट करी नहीं, तो क्या करेंगे, इसको फोकस पे मीट कराने के लिए हम क्या करते हैं, इसको बैकवर्ड ऐसे एक्सटेंड करते हैं, जो आपकी इस वाले पॉइंट पे मिलती है। ये वाला जो फोकस होता है, ये फोकस कैसा होता है आपका, ये रियल फोकस होता है, और ये वाला फोकस कैसा होता है आपका, वर्चुअल फोकस होता है। ये सारी बातें आपने मुझसे पहले वाले लेक्चर में कवर की हुई है। आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं। अगला अगर आप देखेंगे कि सर अगर लाइट आपकी कैसे आई बेटा, फोकस से पास करके आई, मतलब लाइट आपकी जो आ रही है वो ऐसे आ रही है, ठीक है। तो लाइट अगर आपकी फोकस से पास करती हुई आई तो ऑप्टिकल सेंटर पे जो ये लाइन है यहां से रिफ्रैक्शन करके कैसे हो गई, parallel to principal axis. Clear? तो जैसी लाइट आपकी इधर की डायरेक्शन में आएगी, इस डायरेक्शन में फोकस से पास करके आई, तो आफ्टर the refraction वो कैसी हो गई, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। और अगर आप यहां पर भी देखें तो यहां पर भी आपकी रे आ रही है, वैसे फोकस से पास करने को चाह रही थी उसके बाद देखा जाता, बट फोकस से तो पास कर नहीं पाएगी क्योंकि यहीं पे आपका लेंस आ गया, तो यहीं पे इसका रिफ्रैक्शन होके कैसे हो गई आपकी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो पेपर में आपसे क्या पूछ सकते हैं कि बताओ कॉन्केव या कॉन्वेक्स लेंस में अगर जब मैं रे को कहां से पास कर रहा हूं, अपने फोकस से पास कर रहा हूं, तो उसके साथ क्या होता है। तो आप क्या बोलेंगे कि सर आपकी जो रे होती है it become parallel to principal axis. यहां पे आप देख सकते हैं it becomes parallel to principal axis. इसी चीज को जब आप बड़ी क्लासेस में जाके पढ़ेंगे, इसी चीज को principle of reversibility of light भी कहा जाता है। कई बार टीचर आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए और थोड़ा सा अपर लेवल का क्वेश्चन समझाने के लिए या फिर थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन देने के लिए इसी को नाम बदल देता है, इसी चीज को नाम बदल के देता है कि what do you understand by principle of reversibility of light. आपको लगता है ओहे क्या डिफिकल्ट चीज आ गई, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं यार, यही सिंपल चीज है, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे चलते हैं।
आगे अब हम क्या करने वाले हैं, image formation by convex lens and then followed by concave lens. अब हमने अपनी ये वाली चीजें देख ली कि लाइट आपकी पैरेलल आ रही हो, कैसे जा रही हो, क्या इनके साथ होता है। अब हम अपने कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस के बारे में चीजों को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो पहले हम अपने कॉन्वेक्स लेंस को करेंगे जो हमारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है। तो अगर आप इसमें बात कीजिए तो इसमें क्या होता है आपका, ये आपका क्या होता है, ठीक है, एक आपका ये लेंस है, कौन सा, कॉन्वेक्स लेंस है। यहाँ पे सेंटर में क्या होता है आपका ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है, ये इसका अपर्चर। यहाँ पे आपने एक स्ट्रेट लाइन ली जिसके ऊपर आपका क्या क्या लाई करता है, 2F1 और 2F2। क्या होते हैं ये 2F1 2F2, बताओ जल्दी बताओ। Centre of curvature, very good. और ये क्या है बेटा आपका F1 और F2। ये F1 F2 क्या है, प्रिंसिपल फोकस है। समझ में आ गई वाली बात, ठीक है। अब हम क्या करेंगे देखना, अब हम क्या करेंगे, पहले अपने ऑब्जेक्ट को इस ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखेंगे, फिर उसके बाद हम इस ऑब्जेक्ट को यहां से उठाकर फोकस पे रखेंगे, फिर उस ऑब्जेक्ट को यहां से उठाएंगे, फिर बिटवीन F1 and 2F1 रखेंगे, फिर F2 पे रखेंगे और फिर इसको ऑब्जेक्ट को कहीं हम यहां रखेंगे। तो इन पांचों केस के अंदर जो जो आपकी लाइट रेज बनेंगी, जैसे आपकी लाइट रेज निकलेंगी और ऐसे बनेगा, तो इनकी इमेज फॉर्मेशन को हम यहां पर चेक करेंगे। तो यही सारी चीजें हम यहां पर करने वाले हैं। तो चलिए अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, यानी फर्स्ट रे डायग्राम पे चलते हैं। तो अगर हम इसके अंदर थोड़ा सा अपोजिट करते हैं, पहले हम क्या रखते हैं, पहले हम क्या रखते हैं, 2F1 से बियॉन्ड रखते हैं। तो हमने इस बार ऑब्जेक्ट को कहां रखा है, between principal focus and optical centre, यानी आपने कहां रखा है वही चीज रखा है। ये आपका क्या था ऑप्टिकल सेंटर और ये क्या था फोकस, जो हमने आपसे मैंने आपको बताया था, ठीक है। मार्कर थोड़ा चेंज करते हैं, ठीक है। तो ये आपका ऑप्टिकल सेंटर और ये आपका फोकस। आपने ऑब्जेक्ट को कहां रखा, आपने सर इन दोनों के बीच में ऑब्जेक्ट को कहीं रख दिया। तो आपको किसी इमेज बनाने के लिए कितनी रेज चाहिए होती है, दो रेज चाहिए होती है। यहां से आपकी दो रेज निकली, देखते हैं कौन कौन सी निकली। एक रे आपकी, ये आपका ऐसा है, ठीक है, एक रे आपकी ऐसे सीधी गई, ठीक है, और आपका यहां पर इस वाले, यानी आपका क्या हो रहा है, बाहर कौन सा मटेरियल है, एयर, अंदर कौन सा है, ग्लास। तो यहां पे क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ। तो it bend toward the normal और नॉर्मल बैंड करके आपकी यहां से फोकस से पास कर गई। सर फोकस से पास क्यों करी, क्योंकि ये कैसा नेचर है आपका, इसका कन्वर्जिंग नेचर होता है। ये कौन सा नेचर है आपका, कन्वर्जिंग नेचर है, इसी वजह से आपकी ये पास करी है। क्लियर ये वाली बात? ठीक है। दूसरी रे देखिएगा अब यहां पर, यहां से एक दूसरी रे निकली जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है। आपको मैंने बताया था अगर ऑप्टिकल सेंटर से कोई भी रे पास होती है तो वो कैसे जाती है बेटा आपकी, अनडेविएटेड, यानी आपकी एकदम सीधी निकल गई। तो जरा आप अगर आप ध्यान से यहां पर देखें तो ये आपकी रेस कुछ ऐसे जा रही है, मतलब ये ऐसी रेस फैल रही है, तो आगे मीट करने का तो इनका कोई चांस ही नहीं है, ये ऐसे आपकी फैले जा रही है, यानी डाइवर्ज कर रही है, ये आपका मिलने का चांस तो है नहीं। तो मैंने क्या करा बेटा, इन दोनों रेस को ऐसे बैकवर्ड एक्सटेंड कर दिया। तो कहीं मुझे यहां पर जाके इसकी क्या मिली, यहां पर जाके मुझे इसकी क्या मिली है बेटा, इमेज मिली है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ऑब्जेक्ट कहां था, ऑब्जेक्ट कहां था, तो आप क्या बोलेंगे, object was between optical centre and F1। Image आपकी कहां बनी है, इमेज सर हमें मिली है बियॉन्ड 2F1। तो यहां पे लिखेंगे बियॉन्ड 2F1। Image का नेचर कैसा है, रियल की वर्चुअल? आपको देखिए डायरेक्ट मेरे आपके लेंस के सामने तो उधर नहीं मिली, यहां इस साइड पे आपको इमेज मिली है। तो इमेज का नेचर कैसा है आपका, वर्चुअल एंड इरेक्ट। ऑब्जेक्ट इतने साइज का है, इमेज आपकी बड़ी आई यानी हाईली एनलार्ज्ड। तो यही सारे पॉइंट्स को आप आगे लिखेंगे। तो देखिएगा जरा आपका यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो यही पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर आपके मेंशन किया हुआ है। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं जिससे आपको क्लियरली चीजें दिख जाए। तो देखिएगा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा था हमने, object was between F1 and optical centre. Image कहाँ फॉर्म हुई है, इमेज फॉर्म हुई है आपकी बियॉन्ड 2F1। Nature कैसा था, वर्चुअल एंड इरेक्ट, समझ में आ गया। और साइज कैसे बना है आपका, एनलार्ज, मतलब ऑब्जेक्ट इतने साइज का था, इमेज आपकी इस साइज की बनी है। ठीक है, तो यहां पे आप यहां पे पढ़ सकते हैं कि and virtual erect and large image is form जब आप ऑब्जेक्ट को कहां रख देते हैं, ऑप्टिकल सेंटर और F1 के बीच में रख देते हैं। क्लियर? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट को यहां से उठाकर F1 पे रखेंगे और देखेंगे क्या होता है। तो देखिएगा अब हमने ऑब्जेक्ट को उठा के कहां पे रख दिया बेटे अपने, इस ऑब्जेक्ट को हमने कहां पर रखा, इस ऑब्जेक्ट को हमने यहां पर रखा, यानी F1 पे रखा। तो F1 से रेज निकली आपकी, ठीक है, यहां पे आपका सेंटर था, यहां पे गई, बाहर एयर अंदर डेंसर, यहां क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ, लाइट आपकी ऐसे फोकस से पास करती हुई आगे गई। और दूसरी रे जो आपकी ऑप्टिकल सेंटर से गई वो आपकी अनडेविएटेड गई। तो ये दोनों रेज देखना आपकी सीधी सीधी आगे की तरफ जा रही हैं, हमें नहीं पता ये कहां पे मीट करें। समझ में आ गया। तो यहां पे आपकी इमेज कहां बन रही है, हम मान के चलते हैं कि इमेज आपकी कहीं इनफाइनाइट पे कहीं दूर बन रही है।
ठीक है, ऑब्जेक्ट का साइज बहुत छोटा है, इमेज का साइज तो बहुत बड़ा बनेगा। अगर कहीं यहां पे भी बनती है तो भैया बहुत बड़ी इमेज बनेगी, तो हम कहते हैं हाईली एनलार्ज इमेज कहीं बन रही है। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे। तो आप यहां पर देखिएगा, इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, लीजिए इसको नीचे लेके आ गए। चलिए, तो यहां पे ऑब्जेक्ट कहां था? Object was at F1। तो यहां पे आप देखिएगा ऑब्जेक्ट कहां रखा था हमने? F1 पे रखा था। ठीक है, आपकी जो इमेज फॉर्म हुई है वो आपकी इमेज कहां फॉर्म हुई है सर? ये आपकी आगे की तरफ जा रहा है, तो हमने मान लिया कहीं इनफाइनाइट पे फॉर्म हुई है। तो इमेज फॉर्म कहां हुई है? At infinity. ये दोनों रियल इमेज, मतलब ये दोनों रियल में लाइनें हैं आपकी, कहीं आगे जाके मीट तो करेंगी, हमने इन्हें बैकवर्ड ऐसे एक्सटेंड तो नहीं किया ना, तो इसी वजह से हम यहाँ पे वर्ड यूज करते हैं रियल इमेज का। आपकी जो इमेज बनेगी, मान लीजिए आपकी इमेज यहां कहीं बनी है, तो इमेज कैसे बनेगी? ऐसे ही तो बनेगी, यानी ऑब्जेक्ट आपका सीधा था, इमेज आपकी उल्टी बनी है, तो इसके लिए कौन सा वर्ड यूज करते हैं? इन्वर्टेड। ऑब्जेक्ट का साइज आपका कुछ ये था और इमेज का साइज तो काफी बड़ा आ रहा है, इसलिए यहां पे कौन सा वर्ड यूज करेंगे? Highly enlarged. Clear हुई वाली बात की हुई नहीं हुई कि हुई कि नहीं हुई बताओ पक्का? ठीक है, यहां पे आप आराम से चीजें समझ सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने इस ऑब्जेक्ट को बिटवीन F1 और 2F1 के बीच में रखेंगे और देखेंगे आपकी इमेज कहां फॉर्म होती है। चलिए, तो अब हमने क्या रखा, अपने ऑब्जेक्ट को यहां पर रख दिया। कहां रखा है बेटा? बिटवीन F1 and 2F1। तो यहां पे आपका ये क्या रखा गया, यहां पे क्या था बेटा आपका ऑब्जेक्ट था। ऑब्जेक्ट से कितनी रेज निकलेंगी आपकी? दो रेज निकलेंगी। ठीक है, एक रे आपकी ऐसे गई, ठीक है, बीच में यहां पे क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ और कहां से पास कर गई, इस आपके लेंस ने क्या किया, इस रे को कन्वर्ज करा और आपके फोकस से पास करके निकाल दिया। दूसरी रे क्या होगा बेटा, दूसरी रे का समझना, दूसरी रे आपकी कहां से पास करती है, जैसे हमेशा ऑप्टिकल सेंटर से। ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली रे वो कैसे जाती है, अनडेविएटेड जाती है, इसलिए ये रे आपकी कहीं यहां जाके आपका कहीं मिला। तो अगर मैं पूछूं ऑब्जेक्ट कहां था, तो ऑब्जेक्ट आपने कहां रखा, बिटवीन F1 and 2F1। Clear? ठीक है। इमेज कहां बनी, इमेज बनी है बियॉन्ड 2F2। Image के लिए क्या लिखेंगे, इमेज कहां बनी है सर, बियॉन्ड 2F2। Image कैसी है, रियल की वर्चुअल? सर दो रेज रियल में जाते हुए अपीयर की हुई दिखाई दे रही है हमें, यानी रियल में आपकी यहां पर मिली है, तो इमेज कैसी है आपकी, रियल।
ऑब्जेक्ट आपका ऐसा है, इमेज आपको उल्टी मिली है, यानी इसके लिए वर्ड कौन सा यूज करते हैं, इन्वर्टेड। वेरी गुड यार, आप लोग तो सीख गए सारी चीजें, ठीक है। और इसके बाद आप यहां पे देखेंगे तो ऑब्जेक्ट का साइज इतना है, इमेज का साइज इतना है, तो मतलब एनलार्ज्ड, इमेज का साइज थोड़ा बड़ा आया है तो इसलिए हमने क्या यूज करेंगे, एनलार्ज वर्ड यूज करेंगे। तो सारी प्रॉपर्टीज यहां पर मैंने अगली स्लाइड पर लिखी हुई है, तो यहां पर आप पढ़ सकते हैं कि इमेज कहां मिली है हमारी, बियॉन्ड 2F2, real image है और इन्वर्टेड है, और आपकी जो इमेज का साइज है वो कैसा है, एनलार्ज्ड है। और ये आपका रहा ray diagram. बताओ क्लियर हो गया। इस सेंटर ऑफ कर्वेचर को यहां पर मैंने C1 लिखा हुआ है, तो आपको पता है इस C1 की जगह आप क्या बोलते हैं, 2F1 बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पे देख लीजिएगा, जहां आपने C2 लिखा है इसको आप क्या बोलेंगे, 2F2 बोलेंगे, ठीक है। तो आप इस पॉइंट को ऐसे भी कर सकते हैं। क्लियर ये वाला। अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने ऑब्जेक्ट को कहां रखेंगे, अब हम ऑब्जेक्ट को बेटा अपने 2F पे रखेंगे। कहां रखेंगे, अपने यहां रखेंगे, और देखते हैं कि आपकी इमेज कहां फॉर्म होती है। चलिए आगे चलते हैं, एक सेकेंड। चलिए, तो अब हमने अपने ऑब्जेक्ट को कहां रखा बेटा, अब हमने अपने ऑब्जेक्ट को रखा सर 2F1 पे। ये वाला भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाला एग्जाम में पूछा जाता है काफी बार, ठीक है। यहां से आपकी एक रे निकली, ठीक है, ये आपका क्या था, आपका लेंस था। यहां से लाइट आपकी एयर से ग्लास में जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर रिफ्रैक्शन हुआ। और इसका नेचर कैसा है, कन्वर्जिंग, तो इसने लाइट को क्या कर दिया, कन्वर्ज कर दिया और फोकस से पास कर दिया, ठीक है। दूसरी लाइट देखिएगा, दूसरी लाइट जो है वो यहां से आपकी पास की और वो कहां से निकली, ऑप्टिकल सेंटर से निकल के इस डायरेक्शन में निकली, ठीक है। तो दोनों रेज आपकी कहां मिली, यहां पे मिली, और लकीली कहां मिली है आपकी, 2F2 पे मिली है। तो अगर आप ध्यान से रखें, अच्छा किसी ने पूछा सर ये लाइट आपकी अनडेविएटेड क्यों गई, क्योंकि कहां से पास करी है, ऑप्टिकल सेंटर से, ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है। तो आपने ऑब्जेक्ट कहां रखा sir, object was at 2F1, object कहां था, 2F1, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर में था। आपका इमेज कहां बनी सर, इमेज बनी है हमारी 2F2 पे। कैसी इमेज बनी है, रियल एंड इन्वर्टेड, देख सकते हो रियल इन्वर्टेड, ठीक है। और सेम साइज की बनी है, जितना साइज इसका था उतना ही आपका साइज इसी साइज की है, ठीक है। तो इन सारी बातों को अगर आप यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड पे पढ़िएगा, यही बातें मैंने आपकी यहाँ पर लिखी हुई हैं, तो जरा आप ध्यान से पढ़ना, यहाँ पर यही बातें आपने यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो आपकी पोजीशन ऑफ इमेज कहाँ थी, एट 2F2, वहां बनी है ना, 2F2 पे बनी है। इमेज बनी कैसी है, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनी है, ठीक है। और इस साइज कैसा है, दोनों का साइज क्या है, सेम है। अगर ये 5 मीटर की है तो ये भी कितने की होगी आपकी, 5 मीटर की होगी। बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? कितने जल्दी ray diagrams आप बोल रहे हो, क्यों आप इतनी जल्दी आसानी से आंसर इसलिए दे पा रहे हैं क्योंकि आपने पहले वाले लेक्चर्स को अच्छे से देखा है, और जो आंसर नहीं दे पा रहा उसका मतलब है कि उसने पहले वाले लेक्चर्स के अंदर अच्छे से नहीं पढ़ाई की है, तभी आपको ये आंसर्स नहीं आ रहे। और यहां से बेटा एक आपका 3 मार्क्स में क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, तो इसको आप हल्के में मत लीजिएगा, ठीक है। अगला अब हमने क्या करा, इसको 2F1 से उठा के थोड़ा सा पीछे रख दिया, ठीक है। तो चलिए, तो आपने क्या करा, अब क्या करा, इसको बियॉन्ड 2F1 रखा, तो यानी ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया। सेम निकलेगी, एक रेस सर सीधी गई, यहां पे आपका ग्लास का है, ठीक है, ये आपका ग्लास है, बाहर आपका क्या था, एयर था, ग्लास क्या हुआ यहां पर आपका रिफ्रैक्शन हुआ, और इसने क्या कर दिया, कन्वर्जिंग नेचर की वजह से अपनी लाइट को ऐसे कन्वर्ज करके भेज दिया। दूसरी लाइट सर आपकी यहां से निकली, ये आपकी ऑप्टिकल सेंटर से जो पास हो रही है वो आपकी अनडेविएटेड जाती है, मतलब ये ऐसे निकली। दोनों रेज आपकी कहां कट हुई, यहां पे कट हुई, तो यहां पे आपकी क्या बनी, इमेज बनी। तो object was at beyond 2F1, image कहां बनी है, between F2 and 2F2। Real image की वर्चुअल इमेज, रियल की virtual, real image, very good. कैसी, ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ, इमेज ऐसे इन्वर्टेड बनी है कि नहीं बनी? हाँ जी सर, कैसी बनी है, इन्वर्टेड। चलो, और इसका साइज देखो ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में थोड़ा छोटा बना है। तो ये सारे पॉइंट्स आप यहां पर देखिएगा, यहां पे हमने सारे पॉइंट लिखे हैं कि आपकी जो इमेज बनी है वो कहां बनी है, बिटवीन 2F2 and F2 बनी है। इमेज कैसी है, रियल एंड इन्वर्टेड। ऑब्जेक्ट का साइज अगर 5 मीटर है तो इमेज आपकी 2 मीटर के आसपास बनी है, इसलिए यहां पे वर्ड यूज किया गया है डिमिनिश्ड। क्लियर। अब लास्ट वाला है, लास्ट वाले के अंदर हम क्या करेंगे, इस जो ऑब्जेक्ट को हमने यहां रखा था इसको मान लेंगे कहीं इनफाइनाइट पे पड़ा हुआ है। तो इनफाइनाइट वाला तो आपको पता ही है ऑलरेडी कि हमने मान लिया कि ऑब्जेक्ट कहीं इनफाइनाइट पे पड़ा है, कहीं दूर पड़ा है, तो वहां से जितनी भी रेज आएंगी, एक लाओ दो लाओ, जितनी भी आपकी रेज आई, ठीक है, यहां पे आपका बीच में ऑप्टिकल सेंटर से एक लाइन पास कर रही है, यहां पे आके आपका क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हो गया, सभी का क्या हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया। और ये सारी कहां मिली आपकी, फोकस पे मिली। तो इमेज का आप देखेंगे यहाँ पे बोलेंगे ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, सर ऑब्जेक्ट कहाँ है, इंफिनिटी। इमेज कहाँ बनी है सर, इमेज बनी है हमारी F2 पे। रियल एंड आपकी रियल इमेज बनी है यहाँ पे, ठीक है, रियल इमेज बनी है। और दूसरी चीज रियल इमेज के साथ साथ इसका नेचर कैसा है आपका, पॉइंट साइज इमेज है। इमेज कैसे बनी है आपकी देख सकते हैं, यहाँ पे मैं पॉइंट बना रहा हूं, ये आपके पॉइंट साइज इमेज बनी है। तो यही सारी प्रॉपर्टीज आपको लिखनी होंगी, ठीक है, ये सारे पॉइंट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, सारी चीजें लिखी। हाईली डिमिनिश्ड मतलब बहुत छोटा है, रियल इन्वर्टेड एट F2 सब पॉइंट कवर है।
क्लियर? चलिए आगे चलते हैं। अब मैंने इन सब चीजों को एक टेबल में आपके लिए कंबाइन कर दिया है जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो। अगर आप यहाँ पे जरा ध्यान से टेबल देखेंगे तो अगर आपने जब ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा था, अगर जब आपने ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा था तो अभी कहाँ बनी थी, F2 पे उसकी पोजीशन बनी थी। कैसी थी? बहुत ज्यादा छोटी, हाईली डिमिनिश्ड और पॉइंट साइज, और नेचर कैसा था, रियल एंड इन्वर्टेड। ऐसे ही जब आपने बियॉन्ड 2F1 रखा तो बिटवीन F2 and 2F2 बनी, डिमिनिश्ड बनी, रियल इन्वर्टेड आया। फिर आपने एट 2F1 रखा जब आपने अपने ऑब्जेक्ट को, तो सेम साइज की बनी थी और रियल और इन्वर्टेड बनी थी। फिर आपने जब बिटवीन F1 and 2F1 रखा जहां पे आपकी हाईली एनलार्ज बनी थी बियॉन्ड 2F2, ठीक है, ये हमने बात की थी। और फिर जब फोकस पे रखा था तो इन्फिनिटी पे बनी थी और बहुत ज़्यादा हमने माना था रियल इन्वर्टेड। और लास्ट वाला केस जब आपने फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा था तो वो उस केस में आपकी कैसी बनी थी, वर्चुअल और इरेक्ट बनी थी, ठीक है, और आपके सेम साइज पे बनी थी, वहां पे आपके लेंस के एकदम सामने ही बनी थी। क्लियर? तो ये वाली सारी चीजों को आप एकदम स्क्रीन, एक बार आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आपके रेफरेंस के लिए। आप इस टेबल को बना लेंगे तो आराम से आप इजीली याद कर सकते हैं। अब हम किसकी बात करेंगे? अब हमने कॉन्वेक्स लेंस की तो अपनी बात करी, अब हम किसकी बात करते हैं बेटा, कॉन्केव की बात करते हैं। कॉन्केव के अंदर बेटा सिर्फ आपके दो ही हैं आपके। कॉन्केव को आपको पता ही है, कॉन्केव का नेचर कैसा होता है, आपका डाइवर्जिंग होता है। तो कॉन्केव आप ऐसे बनाएंगे, ठीक है, ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पे क्या होगा ऑप्टिकल सेंटर, ये आपका F1 F2 principal focus, ये क्या हो जाएगा 2F1 और ये क्या हो जाएगा आपका 2F2। अगर आपकी रेस कहीं बाहर से आई, अगर आपकी रेस आई तो यहाँ पे जो ऑप्टिकल यहाँ से टकराने के बाद रिफ्रैक्शन होगा और इसका नेचर कैसा होता है, डाइवर्जिंग, तो लाइट को क्या कर देगा ये बाहर की तरफ डाइवर्ज करेगा। तो ये वाली बात अगर आपको पता है तो चलिए इसके दोनों वाले करके खत्म करते हैं। इसके अंदर दो ही केस है, जब ऑब्जेक्ट को ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में रखा जाए और दूसरी चीज ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा जाए। चलिए, तो जब ऑब्जेक्ट को कहां रखा, ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में रखा, ऑप्टिकल सेंटर और इन्फिनिटी के बीच में रखा तो क्या होता है वो जरा आप यहां पर देखिएगा। आप ना ये ऑप्टिकल सेंटर मान लिया और ये हमने मान लिया पॉइंट इन्फिनिटी, तो यहां पे हमने क्या रख दिया, अपने ऑब्जेक्ट को रख दिया। थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं, ठीक है। अब आपकी देखिए यहां से एक रे निकली, बड़ी प्यारी सी रे, यहां पे ऑप्टिकल सेंटर से जो ये पास हो रही होगी, यहां पे बाहर एयर अंदर ग्लास, तो क्या हुआ यहां पर रिफ्रैक्शन हुआ और ऐसे पास कर गई। दूसरी रे निकलती है, वो कैसे जाती है, ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है और ऑप्टिकल सेंटर से पास होने वाली रे आपकी अनडेविएटेड जाती है।
अब ये क्या कहीं मिलती हुई दिख रही है? ये तो देखो कितनी दूर डाइवर्ज हो रही है, दूर जाई जा रही है, तो मतलब सर ये आगे कहीं नहीं मिल सकती। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमने इसमें कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा, मतलब रेस को बैकवर्ड एक्सटेंड करना पड़ेगा। तो करिए बैकवर्ड एक्सटेंड, लीजिए सर, इसको हमने बैकवर्ड एक्सटेंड करा तो कहीं ये दोनों रेज आपकी इस पॉइंट पे मीट करी, तो यहां पे जो यहां पे ये चीज बनेगी, ये चीज क्या कहलाएगी, अपनी इमेज कहलाएगी। तो ऑब्जेक्ट कहां रखा था आपने, बियॉन्ड 2F1। Image कहां बनी सर, इमेज बनी है हमारी O और F1 के बीच में कहीं बनी है। क्लियर ये वाली बात? चलिए, तो सारी प्रॉपर्टीज आप यहां पर आराम से इजीली पढ़ सकते हैं। इसको थोड़ा सा साइज छोटा कर देते हैं हम लोग, जिससे आप इजीली पढ़ पाए। ठीक है, चलो, और इसका डायग्राम आपका ये आ गया ऊपर। ठीक है, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आपका जो ऑब्जेक्ट बना है वो आपकी जो इमेज बनी है, अरे यार चलिए, जो आपकी इमेज बनी है वो ऐसी बनी है। ठीक है, और ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट। तो देखो ऑब्जेक्ट तो इतना बड़ा और इमेज कितनी इतनी सी, यानी छोटी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे वर्ड क्या यूज किया गया है, डिमिनिश्ड। हमने रियल इमेज से तो बनी नहीं, हमारी तो एक रे यहां जा रही थी, एक रे यहां जा रही थी, तो हमने बैकवर्ड एक्सटेंड करा, इसलिए कैसे बनी है, वर्चुअल एंड इरेक्ट बनी है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। ठीक है, चलिए, और कहां बनी है image, between optical centre and F1। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे कि जब भी हम अपने ऑब्जेक्ट को कहां रखें, बियॉन्ड 2F1 रखें in case of concave lens, तो वहां पे आपकी image between F1 and optical centre बनती है। क्लियर है वाली बात? चलिए अपना अगला रे डायग्राम देखते हैं। अगला रे डायग्राम अगर आप देखेंगे तो ये बड़ा इजी है और आप लोगों ने ये वाली चीज को ऑलरेडी पढ़ा हुआ भी है। ठीक है, चलिए देखना, बड़ा सिंपल है ये वाला भी। ठीक है, तो देखिएगा यहां पर देखिएगा कि आपकी एक रे ये आई और एक रे ये आई। सर ऑब्जेक्ट कहां रखा है? भैया ऑब्जेक्ट रखा है कहीं इंफिनिटी में, दूर से ये रेज आ रही है। कॉन्केव लेंस है, कैसा नेचर होता है सर? डाइवर्जिंग, तो इसने क्या कर दिया, ओहो डाइवर्ज कर दिया। अब फिर वही बात, सर ये तो ऐसे खुल रही है, सर मीट तो कर ही नहीं रही, तो क्या करेंगे, इसको बैकवर्ड एक्सटेंड करेंगे। क्या बात है, सारे लोग बोल रहे हो बैकवर्ड एक्सटेंड करेंगे, तो यानी ये बैकवर्ड आ गई। और इमेज कहां बनी है इस बार? F1 पे। तो ऑब्जेक्ट कहां था, बोलो बोलो ऑब्जेक्ट कहां था सर? इंफिनिटी पे। और इमेज कहां बनी? F1, यानी फोकस पे। क्या ये रियल फोकस है कि वर्चुअल फोकस है? वर्चुअल फोकस है, वेरी गुड। तो यानी इमेज कहां बनी आपके? वर्चुअल फोकस पे। इमेज रियल है कि वर्चुअल? सर डॉटेड रे आपने अभी बताई हमें, डॉटेड करी, यानी ये वर्चुअल और इरेक्ट है। तो प्रॉपर्टी पढ़ लेना, ऑब्जेक्ट कहां था हमारा? इंफिनिटी, इमेज कहां बनी? F1 पे, वर्चुअल एंड इरेक्ट। और छोटी इमेज बनी है बहुत ज्यादा, यानी पॉइंट साइज और हाईली डिमिनिश्ड।
तो इन दोनों को भी एक टेबल में कंबाइन कर लेते हैं, ठीक है। तो टेबल में आप जरा कंबाइन करके यहाँ पे देखिएगा कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा बेटा, इन्फिनिटी पे रखा, अभी आपने जो पीछे वाला एग्जाम्पल पढ़ा, तो आपकी इमेज कहाँ बनी, फोकस पे बनी, ठीक है। और आपकी इमेज कैसी थी, highly diminished and point size, और इसका नेचर कैसा था, वर्चुअल और इरेक्ट। और बिटवीन जब आपने इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर रखा था ऑब्जेक्ट को, तो वहां पे कहां बनी थी, F1 और O के बीच में बना था। जब आपने इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं भी रखा था, मतलब हमने एट टू बियॉन्ड 2 F1 रख दिया था ना उसको, तो यहां पे इमेज कैसे बनी थी आपकी, डिमिनिश्ड और वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो एक पॉइंट नोट कर लीजिए यहां पर कि जो आपका कॉन्केव लेंस होता है वो हमेशा कैसी इमेज बनाता है, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनाता है। यहां पे देख लीजिएगा, समझ में आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक मार्क्स में आपसे ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताओ कौन सा लेंस आपका वर्चुअल और इरेक्ट बनाता है हमेशा, तो आंख बंद करके कॉन्केव लेंस पे आंसर करिएगा। बताओ क्लियर हो गई वाली बात, ठीक है। तो यहां पे बेटा हमने क्या कर लिया, यहां पे हमने अपने कॉन्केव लेंस के और कॉन्वेक्स लेंस के सारे रे डायग्राम आपको खत्म कर लिए। आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक से एक 3 मार्क्स में क्वेश्चन या तो आपको नॉर्मल देखने को मिलेगा या तो आपको न्यूमेरिकल्स फॉर्म में मिलेगा। हम इसके न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, न्यूमेरिकल टर्म्स में भी क्वेश्चन करेंगे, बट आपको ये वाली चीजें समझ में आ जानी चाहिए। इसको क्या करने के लिए, इसको याद करने के लिए, इसको समझने के लिए आप 1 से 2 बार आप खुद बनाएं चीजों को, खुद चीजों को देखें और एनालिसिस करें कि ये ऐसी चीज हो रही है तो क्यों हो रही है। उसके बाद आपको यहाँ पे सारी चीजें अपने आप क्लियर होने लग जाएंगी, ठीक है। तो यहां तक आपको समझ में आ गया तो आप यहां तक कवर करके रखना, बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप जाने से पहले एक थम्स अप जरूर देके जाइए, और अगर आपने चैनल पे सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करके जाओ। अगर हम लोग आप लोगों के लिए पढ़ा रहे हैं तो प्लीज आप करके जाइए, इससे हमें अपने मोटिवेशन मिलती है कि हम आपको और अच्छी चीजें दें और आपको और अच्छे तरीके से पढ़ाएं। If you like this video, please don't forget to subscribe us or give us a thumbs up. Till then, take care. Bye-bye.